नमस्कार दोस्तों, भावगत बृहस्पति का राशिफल। भावगत यानी कि आपकी राशि के लिए गोचर में देवगुरु बृहस्पति किस भाव में बैठे हैं, यानी किस खाने में बैठे हैं, और जब गुरु उदित हो जाएंगे अस्त अवस्था से 28 तारीख के बाद, उसके बाद से पूरे 12 महीने गुरु आपको क्या रिजल्ट देंगे। बीच बीच में गुरु वक्री भी होंगे, अस्त भी होंगे, लेकिन उन सब के बारे में भी चर्चा करेंगे बाद में। लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ बात करने वाले हैं भावगत बृहस्पति का फल आपकी राशि के लिए। पूरा वीडियो ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से देखिएगा। केंद्र या त्रिकोण जो भाव होते हैं वो देवगुरु बृहस्पति को अत्यंत पसंद होते हैं, यानी आप ऐसा कह सकते हैं यहाँ पर बृहस्पति शुभ परिणाम देते हैं। जिसकी भी जन्म कुंडली में जिसकी भी जन्म कुंडली में देवगुरु बृहस्पति द्वितीय भाव, पंचम भाव, नवम भाव और एकादश भाव में बैठे हैं, ये शुभ बृहस्पति होते हैं। यहाँ पे बृहस्पति के रिजल्ट शुभ मिलते हैं, अच्छे मिलते हैं। जिसकी भी जन्म कुंडली में देवगुरु बृहस्पति पहले खाने में, चौथे खाने में, सातवें खाने में और दसवें खाने में, जैसा कि मैं आपको कुंडली में भी दिखा रहा हूं, बैठे होंगे, देवगुरु बृहस्पति महाशुभ फल देते हैं। देवगुरु बृहस्पति जहां बैठते हैं वहां से जहां देखते हैं, यानी उनकी दृष्टि जहां जहां पड़ती है वहां पर अमृत समान शुभ फलों की वर्षा होती है। अगर आपकी जन्म कुंडली में और गोचर कुंडली में देवगुरु बृहस्पति द्वितीय भाव, पंचम भाव, नवम भाव या एकादश भाव में बैठे हैं या केंद्र स्थान में बैठे हैं, यानी पहला, चौथा, सातवां और दसवें घर में, तो ऐसे में बृहस्पति आपकी जीवन में जो दोष है, जो परेशानियां हैं, उसको हल करने की क्षमता रखता है, यानी आपको परेशानी नहीं होने देगा। केंद्र और त्रिकोण में बृहस्पति की स्थिति बहुत ही अच्छी है, शुभ है और शानदार है। समाज में जिस दुनिया में हम रहते हैं वहां पर प्रशासन में जहां पर हम काम करते हैं, सरकार से जुड़े हैं, क्योंकि हम हम तो अब हम उत्तर प्रदेश में रहते हो या दिल्ली में रहते हो, हमको कौन चलाता है? सरकार। तो सरकार से लाभ, शासन प्रशासन से लाभ और समाज में लाभ, जिसमें हम जिन लोगों के बीच में हम उठते बैठते हैं, काम काज करते हैं, परिवार में लाभ।
जो भी जातक या जातिका होते उसे धन, धान्य, ऐश्वर्य, कीर्ति, वैभव, संपत्ति, समृद्धि, सम्मान, संपदा, प्रतिष्ठा देवगुरु बृहस्पति देते हैं। शादी का सुख, बच्चे का सुख, पढ़ाई का सुख, विदेश यात्रा का सुख, सब कुछ देवगुरु बृहस्पति ही देते हैं। अगर देवगुरु बृहस्पति मजबूत अवस्था में है तो, या उनको हम उपायों से मजबूत बना लेते हैं तो ऐसा व्यक्ति खुद तो जीवन का आनंद लेता ही लेता है, ऐसा व्यक्ति दूसरों को भी धन देता है, यानी कि वो व्यक्ति मालिक होता है, उसके नीचे दस लोग काम करते हैं। देवगुरु बृहस्पति आपके उत्तम नौकरी और उत्तम व्यापार को चलाते हैं, अच्छी पढ़ाई करवाते हैं, घर का सुख देते हैं, बड़ों का सुख देते हैं, स्त्री, पुत्र, भोजन, नौकर चाकर, बढ़िया वस्त्र, गाड़ी, बंगला, आभूषण, यात्राएं, ये सब कुछ देवगुरु बृहस्पति ही देते हैं। तो अब आप समझ गए देवगुरु बृहस्पति का उदय होना और देवगुरु बृहस्पति का वर्तमान में मंगल की राशि मेष में बैठना आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है और वो आपको क्या देंगे, ये हम चर्चा करेंगे। मैं यही कह सकता हूं कि देवगुरु बृहस्पति अगर आपके शुभ अवस्था में बैठे हैं तो आपका जीवन अलौकिक होता है। अलौकिक का मतलब होता है प्रकाशमान, उसमें कहीं पर भी दुख, दर्द, अंधकार की जगह ही नहीं होती है। तो मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन आप सभी का एक बार फिर से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। और हम बात करने वाले हैं देवगुरु बृहस्पति के उदय हो जाने के बाद 2023 से लेकर 2024 तक की यात्रा आपकी राशि के लिए क्या होगी। हम वीडियो में बहुत सारी बातें जानेंगे, उपाय भी जानेंगे, तो पूरा वीडियो देखेंगे तो अगले एक साल या आने वाले अनेक साल आप ऐश कर सकते हैं। तो आइए शुभारंभ करते हैं आपकी राशि से। आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपके पास आपकी जन्म कुंडली नहीं है तो आप बनवाना चाहते हैं तो दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। द्वितीय भावगत बृहस्पति होने से शासन समाज द्वारा धन प्राप्त होता है, यानी आपके लिए धनी धन है, धनी होने वाले हैं आप। आप महिला हो चाहे पुरुष हो, इंडिया में रहते हो चाहे अमेरिका में रहते हो, देश में रहते हो, प्रदेश में रहते हो, गांव में रहते हो या शहर में रहते हो, आपको पारिवारिक सुखी मिलेगी। वाद विवाद, अगर कोई लड़ाई हो गई तो उसमें भी आप जीतेंगे, और अगर कहीं कोई भाषण देना है, अपनी बात रखनी है तो उसमें भी आप जीतेंगे। आपके मुंह से निकलने वाले शब्द पत्थर की लकीर होंगे और अधिकतर शब्द सत्य निकलेंगे। आप दूसरों का कल्याण भी करेंगे, दूसरों का भला भी करेंगे। नौकरी अथवा व्यवसाय में उन्नति और प्रगति होगी, पैसा आएगा, पैसा बचेगा भी।
बृहस्पति अगर आपकी जन्म कुंडली में भी द्वितीय भाव में गोचर में तो है ही, तो आप ये समझ लीजिए, या बृहस्पति आपका जन्म कुंडली में द्वितीय भाव पर दृष्टि डाल रहा है तो, तो आप ये समझ लीजिए आपकी पदोन्नति होना तय है। कार्य क्षेत्र में स्थितियां अनुकूल होंगी, उत्साहवर्धक होंगी, जोश में काम करेंगे। किसी स्त्री द्वारा भूमि प्राप्त होगी, यानी आपकी अपनी पत्नी हो सकती है, किसी और स्त्री के द्वारा भूमि और धन प्राप्त होगा। बुद्धि अत्यंत सक्रिय होगी, दूसरों की सहायता हेतु आप तुरंत तत्पर होंगे, इतना माल पानी होगा कि दूसरे की भी मदद कर पाए। अनेक प्रकार के वस्त्र, आभूषण, रत्न, साज सज्जा, गाड़ी, ये वो फला ढिकड़ा सब कुछ होगा, पैसा होगा, संपत्ति होगी, संचित धन होगा, वाणी होगी, अल चल अचल संपत्ति होगी, यानी कि बैंक में भी पैसा, आभूषण भी होगा, गाड़ी भी होगी, घोड़ा भी होगा, मोटरसाइकिल भी होगी, कार भी होगा, घर भी होगा, यहाँ नहीं विदेश में भी होगा। बहुत ही बढ़िया है। अब यहाँ पर कुछ समय के लिए राहु भी बैठे हैं तो थोड़ा सा डिस्टरबेंस हो सकती है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। ये बृहस्पति को घर बहुत पसंद है। यहाँ पर बृहस्पति चाहें तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट दे देंगे। अगर आपकी जन्म कुंडली में स्थिति बढ़िया है और आप सही तरीके से परफॉर्म करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। दूसरे भाव का बृहस्पति सकारात्मक गुणों को दिखाता है, आपको आपकी जो अच्छाइयां हैं वो दुनिया के सामने आएंगी। बुद्धिमान और ज्ञानवान होंगे, मृदुभाषी यानी मीठे बोलने वाले होंगे, मीठी छुरी होंगे आप। इस घर में बृहस्पति जब भी होता है तो व्यक्ति की आयु बढ़ती है, यानी कि उसकी बीमारियां कम होती हैं। आज्ञाकारी पत्नी और बच्चों का साथ होता है। पत्नी झगड़ालू नहीं होगी, अगर होगी तो सीधी हो जाएंगी, या आप झगड़ालू होंगे तो सीधे हो जाएंगे। आपके बच्चे प्यार से बात करेंगे, गुस्से से बात नहीं करेंगे। आपके जो पिता हैं, आपके जो गुरु हैं, आपको बड़े लोगों का आशीर्वाद मिलेगा और आशीर्वाद से ही तरक्की होगी। सरकारी अधिकारियों से अच्छी जान पहचान होगी, बड़े बड़े लोगों से जान पहचान होगी। एक अच्छे ज्योतिषी भी हो सकते हैं, एक अच्छे लेखक भी हो सकते हैं, बढ़िया इंसान होंगे आप। कुछ दिनों के लिए राहु और बुध यहाँ पर होंगे तो थोड़ी सी दिक्कत होगी, कहते हैं कांटे बराबर दिक्कत होगी, लेकिन बहुत बड़ी दिक्कत नहीं है। अच्छे परिणाम मिलेंगे। समस्याएं थोड़ी सी शुरुआती दिनों में, जैसे जैसे मई शुरू होगा, हल्की सी रुकावट कहाँ हो सकती है, पैसे जोड़ने में, पढ़ाई लिखाई में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, या आप अपना कॉन्सेंट्रेट ना कर पाएँ चीज़ों को, या आपका स्वभाव थोड़ा दोस्ताना ना हो, या आप थोड़ा सा लोगों से ईर्ष्या करने लगें, इससे आप थोड़े से परेशान हो सकते हैं। तो ये बातें मत करिएगा। समय अगले एक साल के लिए शानदार है, बिल्कुल मक्खन मलाई की तरीके से समय है, आनंद ही आनंद है। देवगुरु बृहस्पति को अच्छा रखने के लिए सबसे पहले पूरा मजा लेने के लिए सबसे पहले अपनी जन्म कुंडली की जांच कराइए। सही तरीके से ग्रहों को हम जांचेंगे और आपको सही उपाय बताएंगे ताकि कोई दिक्कत ही ना रहे, दिक्कत को जड़ से मिटा देंगे। और दिए गए नंबरों पर संपर्क करिए ताकि हम आपकी जन्म कुंडली की जांच कर सकें। दूसरी बात, मंदिर जाइए, भगवान की सेवा करिए, माता पिता का आशीर्वाद लीजिए, धर्म से जुड़े रहिए, पीली चीजों का दान करिए, देवगुरु बृहस्पति खुश रहेंगे। यही उपाय हैं। और हनुमान चालीसा पढ़ते रहिए। बहुत ही बढ़िया समय है नोट कमाने का, नोट इकट्ठा करने का, परिवार में सुख शांति का, शादी वादी जैसी शुभ समारोह में पैसा खर्च करने का, शिक्षा, उच्च शिक्षा, विदेश वगैरह जाने में पैसा खर्च करने का, आनंद में समय बिताने का। लेकिन अगर देवगुरु बृहस्पति कुंडली में खराब है तो भैया दिक्कत भी हो सकती है। तो इसीलिए कह रहा हूं कि अपनी जन्म कुंडली की जांच करवा लो, बाद में पछताओ, इससे अच्छा है पहले जांच करवा के सुख पा लो। मिलाओ फोन, जांच कराओ और ऐश करो। नमस्कार।